आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं क्या गर्भावस्था के दौरान इंस्टेंट नूडल यानी मैगी, चाउमीन या कुछ भी ऐसा जो बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता हो noodles, वो खाना सुरक्षित है या फिर नहीं। इससे पहले कि आप हमारे वीडियो की भावनाओं में खो जाएं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साधारणतया इंस्टेंट नूडल का सेवन सुरक्षित है, बशर्ते इन्हें सीमित मात्रा में खाया जाए। यह सच है कि इंस्टेंट नूडल काफ़ी सुविधाजनक होते हैं और आसानी से तैयार हो जाते हैं। आपको केवल गर्म पानी में डालना होता है या फिर आप अगर दूसरे तरह से भी बनाते हैं तो भी बहुत जल्दी तैयार हो जाता है और चीज़ों के मुकाबले। ये मिचली को शांत करने में मदद करती है। इसका स्वाद भी अच्छा होता है और ये किफ़ायती भी होते हैं। स्वादिष्ट होने के बावजूद ये हमेशा पौष्टिक नहीं होते। इंस्टेंट नूडल की एक सर्विंग संतुलित आहार नहीं है। इसमें केवल स्टार्च, बहुत सारा नमक और मोनोसोडियम ग्लूटामेट होता है। हर रोज़ नमक वाले noodles खाने से आपको हाइपरटेंशन होने की संभावना बन जाती है। साथ ही इंस्टेंट नूडल में ज़रूरी पोषक तत्व जैसे कि प्रोटीन, विटामिन, खनिज और फाइबर नहीं होते, इसलिए इन्हें संपूर्ण भोजन नहीं कहा जा सकता। बहरहाल यदि आपको कभी-कभार इंस्टेंट नूडल खाने का मन करे तो कोई दिक्कत नहीं है, कुछ सुझाव का इस्तेमाल करके आप इसे खा सकते हैं। आप इसमें नमक कम डालें। नमक के सेवन की मात्रा कम करने के लिए आप noodles के साथ आने वाला मसाला आधा ही डालें या फिर आप घर पर अपना कम नमक वाला मसाला तैयार कर सकती हैं या फिर उसमें एक्स्ट्रा नमक डालने की तो बिल्कुल भी कोशिश ना करें। दूसरा है पोषक तत्वों से भरपूर खाद्य पदार्थ जैसे कि उबले हुए अंडे, पका हुआ चिकन, पालक, फलियां या बीन्स, गाजर, खुम्बी, फूल गोभी, मटर, हरी प्याज, शिमला मिर्च या पत्ता गोभी आदि डालकर इसे पौष्टिक और सेहतमंद बनाकर तब खाएं, ताकि कुछ तो फ़ायदेमंद चीज़ आपके शरीर में जा सके। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो और ऐसी ही जानकारी आपको चाहिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। आपका एक सब्सक्राइब हमारा ढेर सारा धन्यवाद।